नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज यहाँ पे मैं डिस्कस करने वाला हूँ एक पीएसयू बैंक के बारे में। तो आप सभी जानते हैं पीएसयू बैंक मतलब एक गवर्नमेंट बैंक है और इंडिया में जितने सारे पीएसयू बैंक है, आप एक चीज़ जरूर नोटिस करे होंगे, जितने सारे पीएसयू बैंक है उनमें से एसबीआई को छोड़कर, मतलब स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को छोड़कर बाकी जितने सारे बैंक्स हैं वो तीन तीन बैंक करके मार्च किया गया एक बैंक करने के लिए। तो ये चीज़ आपने बहुत दिनों पहले ही देख चुके हैं, क्योंकि बैंक का हालत, पीएसयू बैंक का ये हालत इतना ख़राब हो चुका है जिसके कारण गवर्नमेंट ने डिसाइड किया कि तीन बैंक को एक साथ मार्च किया जाएगा और तीनों बैंक मार्च करने के बाद एक साथ काम करेंगे। तो सिर्फ अकेला कौन रहेगा? SBI, State Bank of India. देखिए, अगर आप कहेंगे सर क्या आप में मतलब आप पीएसयू बैंक में निवेश नहीं करते? हाँ, बिल्कुल निवेश करता हूँ। मुझे सिर्फ मेरे खुद के ओपिनियन बता रहा हूँ, आपके ओपिनियन अलग हो सकते हैं। आप कहेंगे सर आपको पता नहीं होता, तो वो बात भी ठीक है आपका। मेरे खुद के ओपिनियन के हिसाब से मुझे एसबीआई के अलावा और कोई भी पीएसयू बैंक मुझे अच्छा नहीं लगता। आप कहेंगे सर प्राइवेट बैंक बहुत सारे मिल जाएगा, पीएसयू बैंक में अगर निवेश करना ही है मुझे तो ऑब्वियसली एसबीआई है। हाँ, मैं पहले से भी निवेश करके रखा हूँ और मैं जब कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा होता है, जब मुझे सस्ते दामों में मिलता है, तब भी मैं इस कंपनी के ऊपर एंटर हो जाता हूँ। तो मैं आज इसी के ऊपर बात करूंगा क्योंकि कंपनी लाइफ टाइम हाई को भी ब्रेक किया है और साथ ही साथ एक बहुत बड़ा गुड न्यूज़ भी है, आज तक ये गुड न्यूज़ नहीं देखने को मिला। तो वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा क्योंकि आज का जो बैंकिंग का स्टॉक है वो बहुत इंपॉर्टेंस होने वाला है। तो वीडियो को लास्ट तक देखना और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो देर किस बात की, अभी जाकर सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि आपको daily basis stock market information updates के जानकारी यहाँ पे मिलने वाला है। और साथ ही साथ मैं इस हफ्ते से आपको शॉर्ट वीडियोस भी डालता रहूँगा। स्टॉक मार्केट में जो जितने सारे स्कैम हुए हैं, जितने सारे मतलब डेटाबेस है कि किस तरीके से स्टॉक मार्केट चलते हैं, इस तरीके से बहुत सारे इन्फॉर्मेशन आपके साथ मैं शेयर करूंगा, जहाँ से आपको बहुत सारा नॉलेज मिलेगा और उस नॉलेज के माध्यम से आप एक अच्छा खासा निवेशक बन पाएंगे। क्योंकि देखिए, आप जानेंगे नहीं तो आप काम करेंगे कैसे, तो इसलिए सीखना हमेशा पड़ता रहता है। तो मेरे साथ जुड़े रहिए, आपको सब कुछ जानने को मौका मिलेगा। तो चलो देख लेते हैं आज के कंपनीज के डिटेल्स के बारे में। तो सबसे पहले मैं जो पॉइंट्स आपके साथ शेयर करूंगा वो है इसका चार्ट पैटर्न। क्योंकि देखिए, इसका चार्ट पैटर्न मुझे बहुत शानदार एक लेवल देखने को मिला। देखिए, कंपनी जब कोविड के सिचुएशन आया था, मैं पहले बता दूं, ये जो कैंडल है यहाँ पे 1 वीक का, मतलब एक एक कैंडल 1 वीक का कैंडल है। तो जब कोविड के सिचुएशन आया था तब इसका प्राइस चेंज आ गया था 155 रुपीज़ के आसपास। तब मेरे एक दोस्त ने मुझे कहा था कि SBI तो अभी डूबने वाले हैं। तब मैं उसको बताया था कि अगर SBI डूब गया तो समझ लेना बाकी जितने सारे PSU bank है वो सब कुछ बंद हो जाएगा। ऐसे बात मैं उसको कहा था और मैं उसको ये भी बताया था 2 साल के अंदर अंदर इस कंपनी टॉप लेवल में नहीं लाइफ टाइम हाई के ऊपर रहेगा। और आज आप देख सकते हैं कंपनी किस लेवल पे है, क्योंकि देखिए प्रीवियस डेटा के हिसाब से कंपनी किस तरीके से ग्रोथ किया। हाँ, बहुत ज़्यादा वोलेटिलिटी है मानता हूँ, क्योंकि PSU bank में वोलेटिलिटी देखने को मिलेगा ही, साथ ही साथ बैंकिंग स्टॉक है और भी ज़्यादा वोलेटिलिटी होगा। तो यहाँ पे देखिए जो लेवल मैं आपको ड्रॉ करके दिया, कुछ दिन पहले भी एक वीडियो बना के दिया था, तब भी मैं इस लेवल को आपको ड्रॉ करके दिया। मैं आपको बताया था कि ये जो मतलब लेवल है, यहाँ पे देखिए डबल टॉप बना था, ट्रिपल टॉप बना था, उसको ब्रेक नहीं कर पाया और उसको जो ब्रेक किया तो उसको सस्टेन नहीं कर पाया। तो इसको बोला जाता है फॉल्स ब्रेकआउट। तो फॉल्स ब्रेकआउट कन्वर्ट होने के बाद आप यहाँ पे ध्यान से देखना, उसके बाद फिर से रिटेस्ट किया और रिटेस्ट कहाँ पे किया, ये जो ट्रेंड लाइन है यहाँ पे 20 डेज EMA के ट्रेंड लाइन है। तो इस तरीके से टेक्निकली चार्ट पैटर्न सीखना है तो मेरे साथ जुड़े रहिए और इसके ऊपर सीरीज चाहते हैं तो मुझे कमेंट जरूर करिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट आएंगे तो मैं कंटिन्यूसली एक सीरीज बनाऊंगा और आप मेरे टेलीग्राम में ज्वाइन करके देख सकते हैं। जिस टेक्निकल के हिसाब से आपको कॉल प्रोवाइड किया जाता है वही टेक्निक मैं आपको सिखाऊंगा। जितने सारे लोग वो टेलीग्राम को फ़ायदा उठा रहे हैं वो जानते ही हैं डेली बेसिस किस तरीके से वहाँ पे प्रॉफिटेबल कॉल मिलता है। तो जाकर ज्वाइन हो सकते हैं, नीचे लिंक दिया गया है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो रिटेस्ट किया, रिटेस्ट करने के बाद जो ब्रेकआउट हुआ वो बहुत स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट था और वो भी हाई वॉल्यूम के साथ। दूसरी बात, इसका जो लाइफ टाइम हाई था उस लेवल को भी ब्रेक किया और ये जो ब्रेक हुआ आप देख सकते हैं वॉल्यूम किस तरीके से हुआ। पिछले जो वॉल्यूम था उस वॉल्यूम को भी ब्रेक किया। इसका मतलब एक हाई मतलब प्रोबेबिलिटी है उसको आप जाने का। तो आप मतलब आपको मेरे इस चार्ट पैटर्न दिखाने का मकसद ये नहीं कि कल जाकर आप बाई कर लीजिएगा, कल जाके ट्रेड ले लीजिएगा, ऐसे बिल्कुल भी नहीं। बहुत सारे दोस्तों मुझे कमेंट करते रहते हैं, सर ये जो प्राइस है, ये जो लेवल है कब जाएगा। देखिए कब जाएगा मैं नहीं, आप बड़े बड़े इंस्टीट्यूशन, बड़े बड़े दिग्गज मतलब एनालिसिस को भी बोलेंगे तो वो भी नहीं बोल पाएंगे कि इस लेवल कब जाएगा। हाँ, एक प्रेडिक्शन करके आपको बता देंगे कि इस मंथ व इस हफ्ते में जा सकता है। मतलब इसका मतलब ये नहीं कि पर्टिकुलर डेट आपको बता देंगे कि इस डेट में होगा। हाँ, एक प्रेडिक्शन किया जाता है कौन सा लेवल तक जा सकता है, क्योंकि उसके लिए बहुत सारे पैरामीटर्स देखना पड़ता है। तो वो जानना चाहते हैं तो मेरे साथ जुड़े रहिए। टेक्निकली चार्ट पैटर्न मैं आपको सिखाने वाला हूँ।
तो ये था टेक्निकली चार्ट पैटर्न। तो आप इस तरीके से ट्रेड मत लीजिएगा, आप एक बार इसको रिसर्च करना, उसके बाद जरूर डिसीजन लेना। तो इस तरीके से तेजी होने के पीछे कोई ना कोई तो लॉजिक होगा। अगर वन डे का कैंडल देखेंगे तो कितना ज़्यादा वॉलेटिलिटी था आप देख सकते हैं, और यहाँ पे वॉल्यूम देखिए कितना शानदार वॉल्यूम है। तो इसके पीछे जो लॉजिक है वो लॉजिक आपको साथ शेयर करूंगा, वो है कंपनी का रिजल्ट। तो कंपनी कुछ दिनों पहले, मतलब पिछले 2 दिन पहले ही रिजल्ट पब्लिश किया था। तो ये जो रिजल्ट था यहाँ पे देखिए दो तरीके से रिजल्ट दिया गया, कंसोलिडेटेड एंड स्टैंडअलोन। तो आपको मैं कोई भी एक रिजल्ट दिखा देता हूँ, आपको एक अंदाजा मिल जाएगा कि एक्चुअली कंपनी किस तरीके से रिजल्ट किया। देखिए टोटल इनकम के बारे में बात करूँ तो देखिए कितना 88,700 पिछले बार, मतलब पिछले क्वार्टर में था 74,900, पिछले सालों में था 77,600। इसका मतलब क्या है, यहाँ पे भी जंप देखने को मिला, यहाँ पे भी जंप देखने को मिला। एक अच्छी बात है कोई भी स्टॉक में जब कोई भी जंप देखने को मिला है। तो उसके बाद एक चीज़ और भी आप देखेंगे तो कंपनीज के जो पैरामीटर्स है, जैसे आप देखेंगे टोटल एक्सपेंस, तो टोटल एक्सपेंडिचर के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी का टोटल एक्सपेंडिचर, तो टोटल एक्सपेंडिचर बने 67,600, पिछले बार था 62,200, पिछले साल में था 59,600। तो एक्सपेंडिचर भी ज़्यादा यहाँ पे देखने को मिला, मतलब ज़्यादा मतलब कंपनी कंट्रोल में रखे हुए है, क्योंकि इनकम के हिसाब से कंपनी के एक्सपेंस भी कंट्रोल में है। अभी टैक्सेस पे करने के बाद कंपनी के हाथ में आया प्रॉफिट एंड लॉस। तो देखिए प्रॉफिट एंड लॉस तो आपको देखना ही होगा, उससे पहले जो पॉइंट्स आपको हमेशा देखना होगा वो है प्रोविज़न। तो देखिए प्रोविज़न के मामले में पिछले सालों में कंपनी का प्रोविज़न बहुत कम था, ओनली 188 करोड़ का है, और इस बार कंपनी का प्रोविज़न कितना हो गया, 3000 करोड़ के आसपास। पिछले बार क्या था, पिछले बार था 4300 करोड़ के आसपास। तो पिछले बार को तो बीट किया, मगर पिछले सालों में कंपैरिजन करूँ तो बहुत ज़्यादा यहाँ पे आपको प्रोविज़न देखने को मिलेगा। तो बहुत सारे लोग यहाँ पे कंफ्यूजन है कि प्रोविज़न क्या होते हैं। देखिए बैंक जो लोन बांटते हैं वो लोन बैंक को मतलब रिटर्न, लोन के जो पैसा है, लोन का जो इंटरेस्ट है वो बैंक को कितना पैसा नहीं मिला, मतलब नहीं मिलने वाले हैं, उसको बोला जाता है प्रोविज़न। तो प्रोविज़न के हिसाब से बैंक को देखना है, जितना प्रोविज़न कम रहेगा उतना ही बैंक के लिए मतलब पॉजिटिविटी है। तो यहाँ पे प्रोविज़न थोड़ा सा ज़्यादा है। फिर भी कंपनी का नेट प्रॉफिट के बारे में बात करूँ तो profit and loss, net profit and loss के बारे में बात करूँ तो आप देखेंगे तो 13,200 पिछले बार था 6,000, पिछले सालों में था 7,600। इसका मतलब जो प्रोविज़न है, प्रोविज़न भी आप देख सकते हैं कि 7,000 से 13,000, तो यहाँ पे नेट प्रॉफिट कितना शानदार जाम हुआ है। और आज तक की आप एक बार प्रीवियस डेटा देखेंगे, चलो मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ। देखिए जितने क्वार्टर्स में कंपनी ने प्रॉफिट किया वो सारे रिकॉर्ड सारे हद पार कर दिया। इसलिए आज मतलब स्टॉक में किस तरीके से रैली हो रहा है आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो कंपनी ने प्रोविजन तो कंट्रोल में लेके आए, आप इसका कंसोलिडेटेड रिजल्ट में भी कन्वर्ट करेंगे तो आपको जो चीज़ देखने को मिलेगा, आप देखेंगे तो यहाँ पे देखिए कितना अच्छा खासा एक प्रॉफिट एंड लॉस देखने को मिलेगा। तो आपको उसके बाद क्या देखना है, नेट एनपीए। तो एनपीए मतलब नॉन परफॉर्मिंग एसेट। तो नॉन परफॉर्मिंग एसेट किस तरीके से परफॉर्मेंस किया, आप यहाँ पे चीज़ देखेंगे तो 0.80 पिछले बार था 1.00, इस बार हुआ, सॉरी उससे एक साल पहले हो गया था 1.52। तो एनपीए को कंपनी कम बहुत अच्छी तरीके से मेंटेन किया। एनपीए प्रोविजन के तरीके से ही होते हैं, तो प्रोविजन और एनपीए जितना कम रहेगा उतना ही खास है बैंकिंग के लिए। तो एनपीए बहुत अच्छी तरीके से कंट्रोल किया गया, एक बहुत बड़ा पॉजिटिविटी कंपनी के लिए है। तो और भी मैं इस कंपनी के ऊपर पॉजिटिविटी हूँ, क्योंकि मैं पहले ही बता चुका हूँ, अगर मुझे कोई कंपनीज अच्छे लगते हैं पीएसयू बैंक के हिसाब से, वो ऑब्वियसली एसबीआई है। तो आप इस कंपनी के ऊपर रिसर्च करना, उसके बाद निवेश करना। तो इस सारे वीडियोस एजुकेशन पर्पस में था, एक बार रिसर्च करने के बाद ही निवेश करने का डिसीजन लेना। तो मिलते हैं नेक्स्ट नया स्टॉक लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।